So hi guys SolidWorks playlist को कंटिन्यू करते हुए आज हम इस वाले असाइनमेंट को करेंगे। इससे पहले हम कुछ असाइनमेंट किए थे जहाँ पर मेरे नीचे solidworks का प्लेलिस्ट है। वहाँ पर हमने बहुत मतलब मुश्किल मुश्किल स्केचिंग को किए थे। हमारा मेन फोकस यहाँ पर सॉलिड बनाना नहीं है। हमारा मेन फोकस यहाँ पर स्केचिंग करना है। आप स्केचिंग में कितना एक्सपर्ट हो वो देखना यहाँ पर है। मतलब हमें फुल्ली डिफाइंड करना होगा। ओके जो सी स्केच करूँगा उसको मतलब और लैंग्वेज में बोलूँ तो डिग्री ऑफ़ फ्रीडम ज़ीरो करना होगा। फ़िलहाल मैं यहाँ पर क्या करूँगा, हर हर बार की तरह यहाँ पर मैं एक्सक्लूड पर जाऊँगा ताकि आखिर में डायरेक्ट हमारा एक्सक्लूड हो जाए, अपना फ्रंट प्लेन पर जाऊँगा। उसके बाद यहाँ पर हम लाइन लाइन टूल अच्छा सेंटर लाइन की ज़रूरत नहीं है। ओके यहाँ पर मैं डायरेक्ट यहाँ पर सर्कल को क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर डायरेक्ट इसी को मैं सेंटर पॉइंट बना ले रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर अंदर वाले का रेडियस कितना दिया? अंदर वाले का रेडियस ट्वेंटी दिया मतलब डायमीटर फोर्टी दबा के मैं यहाँ पर एंटर मारता हूँ। ओके आप बोलोगे कि डायरेक्ट यहाँ पर डायमेंशन कैसे दे रहे हो? तो यहाँ पर राइट क्लिक करो। राइट क्लिक करने के बाद ये वाला जो ऑप्शन है इसको ऑन कर लो। ओके ऐड डायमेंशन या स्केच न्यूमेटिक ये दोनों को ऑन कर लो तो डायरेक्ट तुम डायमेंशन दे पाओगे। उसके बाद मैं यहाँ पर फिर से सॉरी कुछ गलती क्लिक हो गया शायद, फिर से मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। उसके बाद अच्छा यहाँ पर सर्कल चला गया तो फिर से मैं इस चरखी घुमा के सर्कल को सिलेक्ट करूँगा। चरखी कैसे घुमाना है नहीं पता तो प्लेलिस्ट का फ़र्स्ट वीडियो देखो। उसके बाद इसका बाहर का डायमेंशन कितना है? ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव मतलब फिफ्टी फिफ्टी दबा के मैं एंटर करूँगा, हो गया। उसके बाद ऊपर की तरफ़ यहाँ से अगर ट्राई करूँ ट्रैक करने की तो शायद यहाँ पर इसका डायमेंशन कितना दूँगा? रेडियस फाइव है मतलब डायमेंशन टेन टेन देकर मैं एंटर करूँगा। उसके बाद फिर से यहाँ पर क्लिक करके एक बड़ा वाला लूँगा, बड़ा वाले का यहाँ पर ट्वेल्व है मतलब डायमीटर ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर दबा के मैं एंटर मार रहा हूँ, हो गया। उसके बाद हम यहाँ पर सीधा है कि नहीं भगवान जाने, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस सेंटर पॉइंट को क्लिक करेंगे। उसके बाद कंट्रोल दबा के इसका भी सेंटर पॉइंट क्लिक करेंगे। उसके बाद हम इसको वर्टिकल कर देंगे। ओके अब ये ऑब्वियसली परफेक्ट हुआ है। उसके बाद हम यहाँ पर टिक कर देंगे। टिक करने के बाद तुम यहाँ पर एक लाइन लो। लाइन लेने के बाद तुम क्या करो, इसको कंस्ट्रक्शन लाइन पे चेंज कर दो। उसके बाद इस पॉइंट के साथ इस पॉइंट तक यहाँ पर देखो, हाँ यहाँ पर इस पॉइंट के साथ जोड़ दो, ये एकदम सीधा ही लाइन है। उसके बाद यहाँ पर एस्केप मार दो। एस्केप मारने के बाद ये एकदम परफेक्ट हो जाएगा। ओके उसके बाद ये यहाँ पर आ, शायद इधर उधर जा सकते हैं, इसलिए शायद अच्छा ऊपर नीचे जा सकते हैं, इसलिए ब्लू दिखा रहा है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हम स्मार्ट डायमेंशन को ऑन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस सेंटर पॉइंट से इस सेंटर पर डायमेंशन यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर पूरा डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस यहाँ पर 50 है, तो हम यहाँ पर 50 देकर एंटर मारेंगे। तो देखो ये पूरा ब्लैक हो गया, मतलब मतलब फुल्ली डिफाइंड हो चुका है। अच्छा इतना पास होगा, इतना पास होगा क्या? <laughs> इतना पास होगा मैं अभी एक्सपेक्ट नहीं किया था, देखकर तो नहीं लग रहा। ओके जो भी हो, मैं तो प्रोसेस दिखा दे रहा हूँ। डायमेंशन में अगर कुछ गलती हो जाए तो आप तो हो सही करने के लिए। ओके उसके बाद मैं यहाँ पर लाइन टूल लूँगा। यहाँ पर लाइन टूल लेने के बाद यहाँ पर इसको क्लिक करके एकदम डायरेक्ट यहाँ पर इसको क्लिक कर दे रहा हूँ, यहाँ पर देखो टेंजेंट का भी लोगो आ आ गया। मैं क्लिक कर दूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पर टिक मारूंगा, एस्केप एस्केप मारो तो देखो यहाँ पर ब्लैक दिखा रहा है कि नहीं, इसके मतलब हाँ एकदम ब्लैक दिखा रहा है। उसके बाद फिर से तो सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मिरर मिरर एंटिटीज पर जाओ, उसके बाद मिरर अबाउट पर क्लिक करने के बाद इस जो सेंटर लाइन लिया था इसको क्लिक करो, उसके बाद यहाँ पर टिक मारो तो इस तरह भी हो जाएगा। इसीलिए मैं सेंटर लाइन लिया ताकि थोड़ा सा काम में काम में तो आ जाए। उसके बाद मैं इस तरफ यहाँ पर एक चरखी लूंगा, यहाँ पर एक सर्कल लूंगा। सर्कल लेने के बाद यहाँ पर कितना है, यहाँ पर रेडियस है 15, मतलब डायमीटर होगा 30, 30 दबा के मैं एंटर मार रहा हूँ, हो गया। उसके बाद फिर से यहाँ पर ये भी थोड़ा सा बड़ा नहीं, अच्छा बड़ा ही है। उसके बाद फिर से एक सर्कल लूंगा, यहाँ अंदर वाले का यहाँ पर कुछ दिया है, अच्छा रेडियस 10 है, मतलब डायमीटर 20, 20 देकर एंटर मारो, हो गया। उसके बाद यहाँ पर टिक मारो, टिक मारने के बाद यहाँ पर डिस्टेंस तो कुछ तो दिया होगा, अच्छा यहाँ पर भी 15 है, तो यहाँ पर मैं स्मार्ट डायमेंशन लूंगा। स्मार्ट डायमेंशन लेने के बाद इसका सेंटर पॉइंट और यहाँ पर जो सेंटर पॉइंट था इसका यहाँ पर जो डिस्टेंस है यहाँ पर 50 लूंगा। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, क्लिक करने के बाद यहाँ पर डायमेंशन मांगेगा, यहाँ पर मैं 50 देकर एंटर मारूंगा। और यहाँ पर ऊपर के सेंटर पॉइंट से यहाँ पर कितना है वो हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। ओके, यहाँ पर क्लिक करो और यहाँ पर सेंटर पॉइंट पर क्लिक करो। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करो, यहाँ पर कहाँ पर लिखा है, इस तरफ नहीं, इस तरफ, अच्छा इस तरफ यहाँ पर 40 लिखा है, तो यहाँ पर एक बार solidworks पर आके यहाँ पर मैं 40 दबा के एंटर मार रहा हूँ, तो ये भी यहाँ पर फुल्ली डिफाइंड हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ पर मिरर कर देंगे, यहाँ पर चेक मारो, चेक मारने के बाद तुम ग्रीन सिलेक्शन को ऑन करो। ओके, ग्रीन सिलेक्शन ये सब मैं ज़्यादा एम्फेसाइज नहीं करूँगा, अगर आप मैं बार बार हर वीडियो में नहीं बोलूँगा। ओके, मैं बहुत वीडियो पर एम्फेसाइज कर चुका हूँ। यहाँ पर मैं मिरर पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर क्लिक करने के बाद मिरर अबाउट पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर तुम सेंटर लाइन को दबा दो, काम खत्म। उसके बाद यहाँ पर टिक मार दो, ये भी काम खत्म। उसके बाद हमें इसको जोड़ना होगा, जोड़ने के लिए हम यहाँ पर 3 पॉइंट आर्क का इस्तेमाल हमेशा करते आए हैं, तो हम यहाँ पर इसको क्लिक करेंगे, उसके बाद इसको क्लिक करेंगे, उसके बाद इस तरफ झुका देंगे। ओके, हो गया। फिर से हम आर्क लेके इस पॉइंट को क्लिक करेंगे, इस पॉइंट को क्लिक करेंगे, उसके बाद इस तरफ झुका देंगे, हो गया हमारा काम। उसके बाद हम यहाँ पर टिक मार देंगे। टिक मारने के बाद हम इसको थोड़ा जूम करेंगे, जूम करने के बाद हम ग्रीन सिलेक्शन ऑन करने के बाद यहाँ पर हम इसको टेंजेंट करेंगे, इधर टेंजेंट हो गया। उसके बाद फिर से इस तरफ भी हम ग्रीन सिलेक्शन करेंगे। ग्रीन सिलेक्शन का क्या फ़ायदा है, हमें सब कुछ पूरा सिलेक्ट नहीं करना पड़ता, अगर एक भी पार्ट सिलेक्ट हुआ तो भी यहाँ पर पूरा ही सिलेक्ट हो जाता है, बहुत ही अच्छा चीज़ है। ओके, अच्छा ये भी यहाँ पर यहाँ पर भी हमें इसको ग्रीन सिलेक्ट कर दूंगा, उसके बाद ये ठीक हो जाएगा। यहाँ पर भी मैं टेंजेंट कर दूंगा, हाँ ठीक हो गया। उसके बाद क्लिक कर दो, आ, मतलब चेक मार दो। उसके बाद इस तरह वैसे लेकर मैं यहाँ पर स्मार्ट डायमेंशन पर जाऊंगा। स्मार्ट डायमेंशन पर जाने के बाद यहाँ पर ऐसे खींच कर इसका रेडियस कितना है, इसका यहाँ पर रेडियस 20 दिया हुआ है, तो मैं यहाँ पर ट्वेंटी देकर एंटर मार रहा हूँ, हो गया काम। उसके बाद थोड़ा सा एडजस्ट हो गया और ये वाला भी मैं यहाँ पर क्लिक करके इस तरफ खींच कर अगर 20 है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो हमें फिर से यहाँ पर देखो प्रॉब्लम हो रहा है तो फिर से इसको ना डिलीट करना पड़ेगा। ओके, ऐसा कभी कभी प्रॉब्लम हो जाता है, नहीं पता क्या कारण है। यहाँ पर मैं इसको क्लिक करूँगा, क्लिक करके यहाँ पर डिलीट मारूंगा। डिलीट मारने के बाद यहाँ पर फिर से हम 3 पॉइंट आर्क लेंगे। 3 पॉइंट आर्क लेने के बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे। ओके, उसके बाद हम ऑटोकैड में क्या करते थे, यहाँ पर फिलेट कर देते थे, नहीं हुआ क्या, यहाँ पर इसको फिर से हम 3 पॉइंट आर्क लो, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करो, यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लिक करो, उसके बाद इस तरफ ऐसे ले लो, हो गया। उसके बाद हम पहले रेडियस दे देते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर टेंजेंट वगैरह दे देंगे। ओके रेडियस यहाँ पर ट्वेंटी दे दें यहाँ पर सिलेक्ट करके इस तरफ़ खींचूँगा। यहाँ पर क्लिक करके ट्वेंटी देकर एक्टिव होने दो। एक्टिव होने के बाद हम यहाँ पर ट्वेंटी देकर एंटर मारेंगे, उसके बाद हो गया। उसके बाद हम यहाँ पर ग्रीन सिलेक्शन ऑन करेंगे। मतलब ग्रीन सिलेक्शन ऑन का कुछ मतलब नहीं है। अगर तुम इस तरह से, एक सेकंड इसके पहले दबाने दो एस्केप दबाओ। उसके बाद अगर तुम इस तरह से सिलेक्ट करोगे तो ब्लू होता है, इस तरह से सिलेक्ट करोगे तो ग्रीन होता है। समझ गए? मैं फास्ट वीडियो में बताया था यार प्लेलिस्ट के अंदर इंपॉर्टेंट वीडियो था बहुत। इसके बाद यहाँ पर टेंजेंट करेंगे और यहाँ पर भी हम ग्रीन सिलेक्ट करके यहाँ पर भी टेंजेंट करेंगे। तो यहाँ पर अब जब हम इसके मारेंगे तो देखो पूरा ब्लैक हो चुका है, अच्छी बात है, यही हमें चाहिए था। उसके बाद हम इन दोनों को सॉरी ये नहीं सिलेक्ट होना चाहिए। अच्छा इसको सिलेक्ट करो, उसके बाद कंट्रोल दबा के इसको भी सिलेक्ट करो। उसके बाद यहाँ पर हम मिरर एंटिटीज पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर मिरर अबाउट पर क्लिक करने के बाद मिरर अबाउट पर क्लिक करने के बाद इस वाई एक्सिस को क्लिक करेंगे तो इस तरह भी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर टिक मार दो, टिक मारने से यहाँ पर पूरा ड्राइंग हो चुका है। उसके बाद हमें यहाँ पर ट्रिम करना होगा। ट्रिम देखो हमारा ड्राइंग एक्चुअली कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद अगर मैं ट्रिम करूँगा उसके बाद ये थोड़ा हो सकता है कि ये ब्लैक ना रहे, पर अगर तुम इसको हिलाओगे नहीं ना तो एकदम ठीक रहेगा। थोड़ा सा दिमाग चलाओ, पर फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि पूरा फिर से ब्लैक करने की। ओके, यहाँ पर अच्छा ये ऊपर वाले का कुछ भी नहीं है, यहाँ पर एक पावर ट्रिम है तो मुझे सिर्फ यहाँ पर स्लाइड करना होगा। ओ माय गॉड, ऐसा वो नहीं यार, क्या मैंने कर दिया। यहाँ पर एक थिकनेस था, यहाँ पर मैं इसको अंडू करूँगा। अंडू करूँगा, कंट्रोल और मिडिल माउस दबा के थोड़ा सा ऐसा करूँगा। ऐसा करने के बाद यहाँ पर फिर से मुझे एक लाइन टू लेना होगा। लाइन टू लेने के बाद यहाँ से शायद एकदम क्वाड्रेंट से है क्या, क्वाड्रेंट से तो लग नहीं रहा। मैं यहाँ पर टेंजेंट सी के हिस्से से, टेंजेंट सी से इस अंदर वाले को सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ पर हाँ टेंजेंट वाला ऑप्शन आ गया, यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर दूंगा, हो गया काम। उसके बाद यहाँ पर एस्केप मारो, एस्केप मारने के बाद यहाँ पर हो गया, फिर से एस्केप मारो, देखो ठीक हो गया। उसके बाद मैं इसको क्लिक करूंगा, क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिरर एंटिटीज पर जाऊंगा, उसके बाद इस पॉइंट पर क्लिक करूंगा, उसके बाद ये यहाँ, ओ सॉरी मैं भी यार बात करते करते भूल जाता हूँ। यहाँ पर मिरर अबाउट पर क्लिक करने के बाद इसका क्लिक करूंगा। मैंने यहाँ पर इसको डिलीट कर दिया ना, ये लाइन भी सिलेक्ट हो गया था, याद रखना मैंने जो जो किया। उसके बाद मैं टिक करूंगा, टिक करने के बाद एकदम परफेक्ट होगा। उसके बाद मैं यहाँ पर ट्रिम का क्लिक करूंगा, पावर ट्रिम एक्टिव है तो ये अंदर वाले का स्लाइड कर दो, यहाँ पर भी स्लाइड कर दो, उसके बाद यहाँ पर भी स्लाइड कर दो। इसकी भी ज़रूरत नहीं है, इसकी भी ज़रूरत नहीं है, इसकी भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर डायमेंशन रेडियस रिमूव हो गया इसलिए यहाँ पर ब्लू हो गया। ओके, अगर दिमाग चला रहे हो तो समझ गए, अगर नहीं चला रहे हो तो मैं कुछ देर बाद दिखा दूंगा। यहाँ पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर इसको भी ऐसे खींच दूंगा, इसको भी ऐसे खींच दूंगा, इसको भी ऐसे खींच दूंगा। उसके बाद यहाँ पर भी नहीं है, इसको भी ऐसे खींच दूंगा। ए, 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 क्या हो गया, ओफो। यहाँ पर फिर से अंडू करो। ओके, यहाँ पर मैं फिर से यहाँ पर अंडू करता हूँ, अंडू करने से ये जुड़ गया। यहाँ पर मैं पावर ट्रिम ले लेता हूँ। ओफो, क्या पता क्या हो जाता है। मैं पावर ट्रिम, पावर ट्रिम लूंगा, इसको मैं सिलेक्ट करूंगा, ये हो गया, अब ठीक है। इसको मैं सिलेक्ट करूंगा, ये भी हो गया। उसको भी देख देख कर करना, क्या पता क्या हो जाए। इसको भी मैं सिलेक्ट करूंगा, ये भी हो गया। कोई भी यहाँ पर ब्लू फ्लू नहीं हुआ है, सिर्फ ऊपर वाला ब्लू है क्योंकि इसका रेडियस रिमूव हो चुका है। पर अगर तुम हिलाओगे नहीं ना तो तुम डायरेक्ट यहाँ से ये एक्सक्लूड कर सकते हो। पर मैं, तुम अगर बेचैन हो रहे हो सर ने क्या दिखा दिया, तो मैं उसलिए दिखा दे रहा हूँ।
सॉरी मेरे लैपटॉप का पावर ख़त्म हो गया था तो मैंने चार्ज एक्टिव किया। तो यहाँ पर मैं क्लिक करके यहाँ पर रेडियस को एक्टिव करूँगा। उसके बाद यहाँ पर रेडियस देखो ट्वेल्व ही दिखा रहा है तो डायरेक्ट कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, डायरेक्ट यहाँ पर एंटर मार दो। तो देखो ये यहाँ पर पूरा ब्लैक हो जाना तो चाहिए। अच्छा ब्लैक नहीं हो रहा तो तुम क्या करोगे, यहाँ पर इसको तुम यहाँ से इस लाइन को पहले सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल दबा के इस लाइन को सिलेक्ट करो। उसके बाद यहाँ पर टेंजेंट से अप्लाई कर दो। देखो यहाँ पर टेंजेंट का ऑप्शन है, इस टेंजेंट को क्लिक करो। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर टिक मारेंगे, देखो पूरा ब्लैक हो गया। ओके, तो तुम थोड़ा सा दिमाग चलाओ, हो जाएगा, पर ये करने की कोई ज़रूरत भी नहीं थी, हम डायरेक्ट ही इसको एक्सक्लूड कर सकते थे। वैसे तुम्हारी मतलब तुम कोई टेंशन लो लोगे कि मैंने पूरा नहीं दिखाया इसलिए ब्लू रह चुका है तो इसलिए मैंने कर दिया। फिलहाल हम डायरेक्ट एक्सक्लूड से किया था, यहाँ पर एक्सक्लूड तो हो जाना चाहिए, पर उसके बाद हम यहाँ पर इसको ऐसे ही रहने देते और पर टिक कर देते। उसके बाद इस अंदर ऐसे क्लिक करके देखो हमारा असाइनमेंट कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद मैंने कलर वगैरह पिछले वीडियो पर दिखाया था, इस वीडियो पर मैंने नहीं दिखाऊंगा। अच्छा तुम अगर चाहोगे पूरा फिलेट करना तो यहाँ पर मैं फिलेट को क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, फिलेट को सिलेक्ट किया ना, सिलेक्ट सिलेक्ट हुआ, हाँ। उसके बाद यहाँ पर पूरा एक साथ इसको सिलेक्ट कर दो, ऐसे सिलेक्ट कर दो, क्योंकि ऐसे कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है जिस जहाँ पर फिलेट अप्लाई नहीं होता। ये देखो पूरा यहाँ पर जो, जो, जो भी रेडियस है, मतलब एज है, उन सभी को डिटेक्ट कर लिया। ये देखो धीरे धीरे डिटेक्ट कर लिया। उसके बाद इतना रेडियस हम नहीं देंगे, इसको हम टू देकर, ओके यहाँ पर आ, हम टू देकर, अच्छा हाँ ओफो, अच्छा यहाँ पर सिलेक्शन हो रहा है कि इतना सारा सिलेक्ट हो चुका है भाई, कितना एज है, जल्दी जल्दी सिलेक्ट हो जा, सिलेक्ट हो चुका है। उसके बाद हम इसको नीचे की तरफ ले आएंगे, ओके नीचे की तरफ ले आएंगे। यहाँ पर हम टू देकर हम ओके करते हैं तो यहाँ पर टू यहाँ पर फिलेट अप्लाई हो चुका होगा। ये देखो टू यहाँ पर फिलेट अप्लाई हो चुका है। यहाँ पर कुछ दिया नहीं है तो हम तुम अपने हिसाब से करो। हमारा मेन मकसद है कि स्केच कितना हम अच्छी तरह से कर सकते हैं। तो फिलहाल चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। कलर वगैरह मैंने पिछली वीडियो पर अप्लाई करना सिखाया था। आज के लिए बाय बाय।